नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में कैसे barcode जनरेट करते हैं उसका पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे तीन कॉलम लिया है, आइटम, यूपीसी और barcode नाम से। तो यहाँ पे हम barcode को निकालेंगे। यहाँ पे मैंने कुछ आइटम का नाम लिया है, यूपीसी कोड, और यहाँ पे हम barcode को वन बाय वन निकालेंगे इस यूपीसी कोड को यूज़ करके। तो सबसे पहले इन यूपीसी कोड को हम यहाँ पे टेक्स्ट में कन्वर्ट कर लेंगे। इनको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हम होम टैब से यहाँ पे देखिए नंबर्स ग्रुप है, जहाँ से ग्रुप आइकॉन में आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही एक विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपको टेक्स्ट में क्लिक करना है, मतलब कि कैटेगरी से आपको यहाँ पे टेक्स्ट को चूज़ कर लेना है और एक बार ओके में क्लिक करके इनका फॉर्मेट टेक्स्ट में कन्वर्ट कर लेना है। अब मैं यहाँ पे आपको barcode जनरेट करने का प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। तो सबसे पहले यहाँ पे एक फॉर्मूला आपको लिखना है। यहाँ पे हम लिखेंगे इक्वल, डबल कोटेशन को ओपन करेंगे, फिर एस्ट्रिक साइन देंगे, फिर डबल कोटेशन को क्लोज करेंगे। इसके बाद देंगे एक एंड सिंबल, फिर यहाँ पे आपको यूपीसी कोड वाले सेल को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फिर से एंड सिंबल, फिर double quotation open, asterisk sign, double quotation close. Just एक बार एंटर करेंगे। एंटर करने के साथ ही ये barcode का फॉर्मेट यहाँ पे रेडी हो जाएगा। बाकियों को करने के लिए आपको यहाँ पे ड्रैग करके ऑटो फिल कर देना है। तो ये देखिए बाकियों में भी सेम फार्मूला अप्लाई हो गया है। अब आपको यहाँ पे सिंपल एक काम करना है, इनका फॉन्ट को चेंज कर देना है। होम टैब से यहाँ पे देखिए फॉन्ट ग्रुप है, जहाँ से फॉन्ट स्टाइल को हम यहाँ से चेंज करेंगे। यहाँ से देखिए नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद ये जो फॉन्ट स्टाइल है, ये देखिए ये वाला फॉन्ट स्टाइल यहाँ पे आपको अप्लाई कर देना है। और अप्लाई करने के साथ ही यहाँ पे देखिए barcode जनरेट हो गया है। अब मैं इन सेल को थोड़ा एडजस्ट कर लूँगा। इसके लिए इनको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जस्ट एक बार डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के साथ ही ये देखिए सेल एडजस्ट हो गया। अभी हम कॉलम को भी थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे। जस्ट कॉलम बॉर्डर में डबल क्लिक करेंगे तो कॉलम भी एडजस्ट हो जाएगा। दोस्तों, मैंने barcode में जो फॉन्ट स्टाइल यहाँ पे यूज़ किया है, यहाँ पे आप देखिए सी आई ए कोड 39, ये फॉन्ट स्टाइल आपको एक्सेल में बाय डिफ़ॉल्ट नहीं मिलेगा। इस फॉन्ट को इंटरनेट से आपको डाउनलोड कर लेना है। इसका वेबसाइट का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इजीली इसको डाउनलोड कर सकते हो। मैं यहाँ पे आपको इस फॉन्ट को डाउनलोड एंड उसको कैसे आप अप्लाई करोगे इसका प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। इसके लिए हमको सबसे पहले गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है।
तो यहाँ पे मैंने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया है और यहाँ पे मैं लिखूँगा वेबसाइट का नाम D A font dot com. लिखने के बाद एक बार एंटर करेंगे। एंटर करने के साथ ये सीधा आपको इसके वेबसाइट में लेके जाएगा और यहाँ से आपको barcode एक ऑप्शन देखने को मिलेंगे। यहाँ पे देखिए barcode, जस्ट यहाँ पे आपको एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ barcode रिलेटेड जितने भी फॉन्ट है वो आपको यहाँ पे नीचे दिखाएगा। और यहाँ से मेरा अप्लाई किया हुआ font C I A code thirty nine, ये देखिए C I A code thirty nine, इसको मैं यहाँ से डाउनलोड कर लूँगा। जस्ट एक बार राइट साइड में देखिए डाउनलोड बटन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही नीचे डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए, फिर एक बार यहाँ से शो ऑल में जाके क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे शो इन फोल्डर यहाँ पे क्लिक करना है तो ये ओपन हो जाएगा और इसको यहाँ पे हम एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। इसके लिए यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और एक्सट्रैक्ट हेयर में क्लिक करेंगे। करने के साथ ही ये फॉन्ट यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। फिर इसको हम यहाँ पे कॉपी कर लेंगे। जस्ट इसके ऊपर एक बार राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद कॉपी में आके एक बार क्लिक करेंगे। कॉपी करने के बाद इसको आपको विंडोज़ के जो फॉन्ट फोल्डर है वहाँ पे आपको पेस्ट कर लेना है। तो इसके लिए हम यहाँ पे सी ड्राइव में क्लिक करेंगे, लोकल डिस्क सी में। फिर हम यहाँ पे विंडोज़ फोल्डर को डबल क्लिक करके ओपन कर लेंगे। जस्ट ओपन करने के बाद यहाँ पे देखिए फॉन्ट जो फोल्डर है इसको भी हमको यहाँ पे ओपन कर लेना है। फॉन्ट को ओपन करने के बाद यहाँ पे उस फॉन्ट को पेस्ट कर देना है। तो पेस्ट करने के साथ ही वो फॉन्ट आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के फॉन्ट बॉक्स में मिल जाएगा और उस फॉन्ट को आप इजीली अपने barcode जनरेट करने के लिए यूज़ कर सकते हो। दोस्तों, ये जो मैंने यहाँ पे barcode जनरेट किया है ये फुल्ली ऑटोमेटिक है। आप एक बार किसी भी यूपीसी कोड को चेंज कीजिए तो ये barcode भी ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। ये देखिए, मैंने एक यूपीसी कोड को यहाँ पे चेंज किया है तो barcode भी ऑटोमेटिकली चेंज हो गया है। मैं यहाँ पे आपको दूसरा एक यूपीसी कोड चेंज करके दिखाता हूँ। ये देखिए, मैंने यूपीसी कोड को चेंज किया, barcode भी ऑटोमेटिकली चेंज हो गया है। तो दोस्तों, ये था सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप एक्सेल में इजीली barcode जनरेट कर सकते हो। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.